आई होप आप लोगों ने आईएनजी कैसे बनाते हैं, आईएनजी का फॉर्मेशन कैसे होता है, आपने पिछली वीडियो में देख लिया होगा। तो आज हम समझेंगे present continuous tense में बनने वाले सभी तरह के स्ट्रक्चर्स कि कैसे हम स्ट्रक्चर्स को फ्रेम करते हैं, कैसे इसका इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, चलिए तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे विद अफर्मेटिव फॉर्म कि कैसे present continuous tense का अफर्मेटिव यूज हम करते हैं, अफर्मेटिव स्ट्रक्चर्स बनाते हैं। देखिए ध्यान रखिएगा, मैं आपको ये सेंटेंस बनाना नहीं सिखा रहा हूं, अभी मैं आपको सिर्फ जो जानकारी दे रहा हूं वो है स्ट्रक्चर्स फ्रेमिंग की। ठीक है, जैसे स्ट्रक्चर्स फ्रेमिंग होगा फिर हम यूजेज को समझेंगे, यूजेज के बाद मैं आपको ट्रांसलेशन का भी इसका एक एक्सरसाइज करवा दूंगा। तो अफर्मेटिव फॉर्म बनाने के लिए हमें सबसे पहले लगाना है subject, I, we, you, they, he, she, it, जो भी सब्जेक्ट होगा। फिर आप यूज करिएगा इज एम आर, फिर लगाइएगा वर्ब की V one plus I N G form और फिर लगाएंगे ऑब्जेक्ट। तो यानी present continuous tense का अफर्मेटिव फॉर्म बनाने के लिए हमें subject, is am are plus V one plus I N G plus object. ध्यान रखिएगा कि I N G हमेशा वी वन में ऐड हो, किसी दूसरे वाले फॉर्म में ऐड मत कर दीजिएगा। जैसे मैं किताब पढ़ रहा हूं, इसे आप कहते हैं I am reading a book, तो ये कैसा सेंटेंस बनके तैयार हुआ? ये बनके तैयार हुआ आपका अफर्मेटिव। कैसा सेंटेंस है ये आपका? अफर्मेटिव। अगर मैं कह रहा हूं कि वो रात का खाना बना रही है, तो इसे आप कहते हैं शी इज कुकिंग डिनर, तो इसका मतलब है कि हम कौन सा सेंटेंस तैयार कर रहे हैं? Affirmative. And they are playing football, way football खेल रहे हैं, ये सेंटेंस जो हमारा बना कैसा बन के तैयार हुआ? अफर्मेटिव। यानी आपको ये समझ आ गया कि इस तरह के जो सेंटेंस होते हैं ये अफर्मेटिव कहलाते हैं और इसको बनाने के लिए ये स्ट्रक्चर्स हमें फॉलो करना है। तो present continuous tense का अफर्मेटिव स्ट्रक्चर्स हमने समझा। अब आगे बढ़ते हैं। अगर हमें present continuous tense का नेगेटिव स्ट्रक्चर्स बनाना है तो हम क्या करेंगे? नेगेटिव फॉर्म बनाने के लिए हम सबसे पहले शुरुआत सब्जेक्ट से करेंगे। जो हेल्पिंग वर्ब था हम पहले उसे लिखेंगे, फिर लिखेंगे नॉट, फिर V1 plus I N G plus object. ध्यान रखिएगा कि ये जो नॉट है वो is M R के बाद और मेन वर्ब के पहले हो, किसी दूसरा पोजीशन पे नहीं हो। क्योंकि कुछ बच्चे एकदम बिल्कुल बेसिक्स होते हैं या बहुत दिन के बाद वो रिज्वाइन कर रहे होते हैं english सीखने के लिए, तो उनको ये पोजीशन समझ में नहीं आता कि सर कहाँ लगेगा। एक बात मेरी मन में एकदम बैठा लीजिए कि जब भी आपको नॉट लगाना होगा वो जो सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब आता है जस्ट उसके बाद लगाइए। कभी-कभी आपको दो तीन हेल्पिंग वर्ब मिल जाते हैं, जब आगे आप पढ़ते निकलेंगे तो बहुत निकलेगा, मिलेगा आपको सेंटेंस। तो जब भी सब्जेक्ट देखिए, सब्जेक्ट के बगल में जो पहला हेल्पिंग वर्ब आपको दिख जाए तो यहाँ पहला हेल्पिंग वर्ब के रूप में क्या है, इज एम आर, बस इसके बाद नॉट लगा दीजिए। ठीक है, जरा एग्जांपल समझिएगा। I am not watching TV now, मैं अभी टीवी नहीं देख रहा हूं, तो ये कैसा सेंटेंस तैयार हुआ हमारा, नेगेटिव।
She is not studying right now, वह अभी पढ़ाई नहीं कर रही है। तो ये सेंटेंस आपने कैसा बनाया है? Negative. And they are not working on the project any more, वे अब परियोजना पे काम नहीं कर रहे। ये हमने कैसा सेंटेंस बनाया है? नेगेटिव। तो नेगेटिव सेंटेंस बनाना आ गया present continuous का। अब आगे बढ़ते हैं, इंटेरोगेटिव फॉर्म, और ये सिंपल इंटेरोगेटिव है। तो हम क्या करते हैं कि जो सब्जेक्ट होता है और ये जो हेल्पिंग वर्ब होता है, इन दोनों को पोजीशन को चेंज कर देते हैं। यानी जहां पर सब्जेक्ट था वहां पर हमने हेल्पिंग वर्ब रखा है। ध्यान रखिएगा, हेल्पिंग वर्ब, मेन वर्ब को नहीं रखना है। तो सब्जेक्ट के पहले हेल्पिंग वर्ब जाएगा और सब्जेक्ट, सॉरी, सब्जेक्ट के पहले हेल्पिंग वर्ब जाएगा और बाद में सब्जेक्ट आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जैसा आप देख रहे हैं, फिर आएगा V one plus I N G, फिर ऑब्जेक्ट आएगा और लास्ट में क्वेश्चन मार्क जरूर लिखिएगा, ठीक है। अब इसकी हिंदी क्या होती है? जब भी आप सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब रख देंगे तो इसकी हिंदी की शुरुआत हमेशा क्या से होगी? कैसे करेंगे आप? क्या। तो सेंटेंस है, क्या तुम फुटबॉल खेल रहे हो? तो आप इसको कहेंगे are you playing football. And क्या वह पत्र लिख रही है? Is she writing a letter. And क्या वे किताब पढ़ रहे हैं? Are they reading a book. तो जब भी आप सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब रख देते हैं तो इसका कोई नया ऐसा नहीं सेंस बन जाता है। सिंपली आप सेंटेंस की शुरुआत क्या से करते हैं, और ये एक ऐसा क्वेश्चंस बन के तैयार होता है जिसका जवाब आप यस नो में दे सकते हैं। और जब हेल्पिंग वर्ब को आप पहले करते हैं तो जो यस नो क्वेश्चंस होता है, तो इसको जनरली हम english में यस नो क्वेश्चन कह देते हैं, ठीक है। चलिए, पॉइंट क्लियर है यहां तक, आगे बढ़िए। इंटेरोगेटिव नेगेटिव कैसे बनाएंगे? यानी अब हमारा इंटेरोगेटिव भी होना चाहिए और नेगेटिव भी होना चाहिए। तो इंटेरोगेटिव के लिए तो अभी हमने समझा है कि सब्जेक्ट के पहले आप हेल्पिंग वर्ब लगा दीजिए, ये इंटेरोगेटिव बन गया। अब नेगेटिव भी बनाना था तो नेगेटिव के लिए हम क्या लगा देंगे? नॉट लगा देंगे। अभी हमने आपको समझाया था कि मेन वर्ब से पहले नॉट लगेगा और हेल्पिंग वर्ब से बाद में, तो हेल्पिंग वर्ब तो हमारा पहले आ गया। अब इधर का जो पोजीशन बता वो बना we one. अच्छा, इसमें I N G miss हो गया, V one plus I N G आएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए, तो नॉट लगाया और नॉट के बाद V one plus I N G और फिर बाद में हमारा क्या जाएगा? ऑब्जेक्ट जाएगा, ठीक है। चलिए, क्या तुम परीक्षा के लिए नहीं पढ़ रहे हो? Ain't you studying for the exam, मतलब क्या तुम परीक्षा के लिए नहीं पढ़ रहे हो। अब एक चीज समझिएगा कि ये जब सेंटेंस आपने देखा तो अजीब लगा कि सर ये तो दोनों एक साथ कर दिए। तो ध्यान रखिएगा कि जब आप हेल्पिंग वर्ब के साथ नॉट लिखेंगे, इन दोनों को शॉर्ट में या कॉन्ट्रैक्टेड में आप एन टी लगाते हैं, ठीक है। क्या लगाते हैं? एन और अपोस्ट्रोफी टी, जैसे वहां पर आप देख पा रहे हैं। तो कैसे कैसे बनेगा थोड़ा सा इसको समझ लेते हैं। Is plus not जब आप लिखेंगे तो ये बन जाएगा इजंट। क्या बन जाएगा आपका? इजंट, is plus not. अगर आप बात करिए आर प्लस नॉट की, आर प्लस नॉट की, तो ये बन के तैयार होगा आपका अरंट, प्रोनाउंस लाइक एंट और अरंट, ठीक है। अब आते हैं कि जब आप एम प्लस नॉट लगाते हैं, तो क्या इसको आप एमंट लिख सकते हैं? तो जवाब आएगा रेड कलर से, ठीक है, कि नहीं सर एमंट आप नहीं लिख सकते। english में कहीं भी एमंट का इस्तेमाल नहीं होता है, यानी एमंट नामक कोई शब्द नहीं है, आप लिटरली ये समझ लीजिए कोई शब्द नहीं है। तो आप इसको अवॉइड करिए और इसको ऐसे ही लिखिए, एम नॉट अलग अलग लिखिए, एक साथ कभी कोशिश मत कीजिए। नेक्स्ट है isn't she working on the project anymore, क्या हुआ अब परियोजना पर काम नहीं कर रही है। And aren't they playing outside today, क्या वे आज बाहर नहीं खेल रहे। तो जब हमने सब्जेक्ट और हेल्पिंग वर्ब को आगे पीछे करके नॉट भी लगा दिया तो ये तैयार हो गया आपका इंटेरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस। चलिए नेक्स्ट है W H word, W H question in present continuous tense. कैसे कैसे इस्तेमाल करेंगे जरा समझिएगा कि जब आप डब्ल्यू एच वर्ड की बात करिएगा तो शुरुआत आप सेंटेंस की डब्ल्यू एच वर्ड से करेंगे और जैसे ही डब्ल्यू एच वर्ड से करिएगा आप उसके बाद हेल्पिंग वर्ब लगाइएगा। क्या लगाएंगे आप? हेल्पिंग वर्ब, और इसके बाद लगेगा सब्जेक्ट, फिर V one plus I N G, फिर ऑब्जेक्ट। पॉइंट क्लियर? तो अब एक चीज मैं आपको समझाऊं कि अगर ये डब्ल्यू एच वर्ड को हटा दीजिए तो ये इंटेरोगेटिव का स्ट्रक्चर लग रहा है आपको, तो यानी हमको कोई नया चीज नहीं सीखना था, हमें बस इंटेरोगेटिव के पहले डब्ल्यू एच वर्ड लगा देना है। आई होप समझ में आ गया। चलिए, व्हाट आर यू डूइंग, तुम क्या कर रहे हो। तो देखिएगा कि जब क्या बीच में आ गया है तो बीच में आ जाने की वजह से हमने व्हाट से शुरू किया है, लेकिन अगर कुछ ऐसा दे देता कि क्या, आ, क्या तुम पढ़ रहे हो, देखिए एक सेंटेंस ये है कि क्या तुम पढ़ रहे हो, तो क्या शुरू में आया है तो इसको हम शुरुआत हेल्पिंग वर्ब से करेंगे, लेकिन अगर क्या बीच में आ गया है तो उसकी शुरुआत व्हाट से होगी। ठीक है, चलिए वह कहां जा रही है तो इसे आप कहेंगे वेयर, फिर लगाएंगे इज, फिर she going, where is she going, वो कहां जा रही है। चलिए नेक्स्ट आते हैं कि डब्ल्यू एच वर्ड के साथ आप नेगेटिव भी बना सकते हैं, यानी डब्ल्यू एच वर्ड वाला जो वर्ड होगा उसको लगाइए और नॉट भी लगा दीजिए। तो क्या करिएगा आप, डब्ल्यू एच वर्ड्स लगाइए, हेल्पिंग वर्ब लगाइए, फिर सब्जेक्ट लगाइए और फिर बाद में नॉट और फिर V one plus I N G plus subject और लास्ट में क्वेश्चन मार्क जरूर। तुम क्यों नहीं खा रहे हो, बोलना पड़ता है ना, तुम क्यों नहीं खा रहे हो, वाई आरंट यू ईटिंग, तुम क्यों नहीं खा रहे हो। एंड वे कहां नहीं जा रहे, वेयर आरंट दे गोइंग, यानी वो कहां नहीं जा रहे, मतलब हर जगह जा रहे। तो आई होप कि स्ट्रक्चर्स आप फ्रेमिंग प्रॉपर वे में सीख लिए और सेंटेंस भी हमने दिया कि इस तरह का सेंटेंस ये स्ट्रक्चर से तैयार होगा। आगे आते हैं, देखिए अब इसमें एक जो हु डब्ल्यू एच वर्ड है ना, इसका थोड़ा फंक्शनलिटी अलग होता है, इसका फंक्शंस अलग होता है, तो हम इसको अलग करके यानी सभी डब्ल्यू एच वर्ड से ये थोड़ा अलग हो जाता है। तो चलिए, जब आप हु से सेंटेंस की शुरुआत करिएगा तो ध्यान से देखिएगा इसमें कहीं भी सब्जेक्ट नहीं होगा।
अब ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ये जो हु है ना, ये सब्जेक्ट का ही काम कर रहा है, या आप कहिए कि ये आपको सब्जेक्ट ढूंढ के दे रहा है। तो जब चीजें नहीं रहेगी तभी तो आप ढूंढने की कोशिश करेंगे। दैट इज वाई यहां से सब्जेक्ट को हटाना पड़ा है और सब्जेक्ट के जगह पे हु लगा दिया हमने। अब एम का यूज नहीं कर सकते आप, क्योंकि हु एम नहीं कर सकते, तो आप इज लगाएंगे और आर लगाइएगा। नेगेटिव बनाना हो तो इसी के साथ नॉट लगा दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, इसलिए हमने इसको ब्रैकेट में लिखा है। फिर V one plus I N G plus object plus question mark. जैसे who is calling me, who is calling me, इसका जवाब देने के लिए कुछ सोचना नहीं है, जस्ट हु के बदले में लगा दीजिए राम इज कॉलिंग और मी को चेंज कर दीजिए यू में, बन गया सेंटेंस। तो दैट इज वाई जब आप हु लगा देते हैं तो सब्जेक्ट नहीं लगा सकते कि हु इज राम कॉलिंग, गलत हो जाएगा। Who is calling, who is calling me. Next है वहां कौन नहीं जा रहा है, then who isn't going there, who isn't going there. अब आप कहेंगे सर हु के साथ आर कब लगता है, तो ये हम नेक्स्ट क्लास में समझेंगे। चलिए, तो ये थे आपके सारे डब्ल्यू एच वर्ड्स के स्ट्रक्चर्स, present continuous के सारे स्ट्रक्चर्स विद डब्ल्यू एच वर्ड्स, कि कैसे कैसे हम सेंटेंसेस फ्रेम करेंगे और कितने तरह के सेंटेंस present continuous में फ्रेम किए जा सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।